Hello guys, so I welcome all of you to the our YouTube channel Gyan with sachin. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे UP POLYTECHNIC COUNSELLING 2022 के RAGISTRATION स्टार्ट होने के बारे में। क्या चॉइस फिलिंग RAGISTRATION स्टार्ट होने की कितने दिनों बाद होती है और आपको काउंसलिंग से संबंधित चार ऐसी बातें ज़रूर जान लेना है जिसलिए आपकी काउंसलिंग में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। ठीक है फ्रेंड्स, उस चीज़ को मैंने फेस करा है तो आप लोग उसे बिल्कुल भी फेस ना करें। और जिन स्टूडेंट्स की कोई भी क्यूरीज है, प्रॉब्लम्स हैं, उनके लिए यूट्यूब का कमेंट बॉक्स ओपन है। उसके साथ साथ ही ये 9369041920 का टेलीग्राम नंबर है, इस पर टेलीग्राम पर जाकर आपको मैसेज करना है, ना कि व्हाट्सएप पर। 9369041920 पर आपको व्हाट्सएप करना है। जितने भी हमारे छोटे बड़े भाई बहन हैं वो इस पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। बहुत सारी गर्ल्स को इस बात को लेकर कुछ दिनों पहले प्रॉब्लम्स हुई थी, तो जिसके लिए मैं लगातार आप लोगों को कह रहा हूँ कि इस नंबर पर टेलीग्राम पर जाइए और अपने नंबर को हाइड करके रखिए। डोंट वरी, आप लोगों के साथ मैं पूरी मदद करने का प्रयास करूँगा। तो मिलते हैं फिर RAGISTRATION स्टार्ट होने के साथ। तो RAGISTRATION स्टार्ट होने जो स्टार्ट होगा दोस्तों, वो काउंसलिंग शेड्यूल के जैसे ही काउंसलिंग शेड्यूल आएगा उसके पहले ही दिन, मतलब स्टार्टिंग से ही दिन 10 बजे आपका RAGISTRATION स्टार्ट होगा। अब बात करें RAGISTRATION स्टार्ट कब होगा, तो दोस्तों आपकी काउंसलिंग की शेड्यूल जो है वो अभी आई ही नहीं है, तो RAGISTRATION स्टार्ट कैसे होगा। अब बात करते हैं RAGISTRATION स्टार्ट होने के प्रोसेस के बारे में। तो दोस्तों RAGISTRATION जो स्टार्ट होगा वो आपका 2 सितंबर के अप्रॉक्स में स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, जो RAGISTRATION स्टार्ट होगा वो 2 सितंबर के आसपास स्टार्ट हो जाएगा और लगता है कि 3 सितंबर के आसपास आप लोगों की जो चॉइस फिलिंग का ऑप्शन है वो वही ओपन कर दिया जाएगा 3 सितंबर के अप्रॉक्स। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपका RAGISTRATION जो स्टार्ट हो रहा है वो लगभग 2 सितंबर से और चॉइस फिलिंग उसके अगले दिन से शुरू की जाती है 2 सितंबर से, और जो चॉइस लॉकिंग का ऑप्शन होता है वो उसके एक दिन बाद अर्थात 4 सितंबर से लगभग शुरू हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये एक्चुअल डेट नहीं है, ये टेंटेटिव डेट है, लेकिन इसमें कुछ ना कुछ 100% सच्चाई इस समय है। अब बात करें कि काउंसलिंग से चार संबंधित चार महत्वपूर्ण बातें क्या जरूरी है आप लोगों को समझ लेना। तो दोस्तों जो आपको काउंसलिंग करानी है, अगर आपको जानकारी नहीं है तो आपको साइबर कैफ़े पर आपको अपनी काउंसलिंग को कराना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपको बिल्कुल भी जानकारी नहीं है तो आपको अपनी काउंसलिंग साइबर कैफ़े पर करानी चाहिए, ये मैं बार-बार बोल रहा हूँ दोस्तों। ठीक है फ्रेंड्स, ये बहुत ही कॉमन मिस्टेक्स हैं और जो आप मिस्टेक कर देंगे बाद में आप लोगों को बहुत बड़ा भुगतान करना पड़ेगा। ठीक है फ्रेंड्स, फिर दूसरी बात करें अगर कॉमन मिस्टेक की, तो अगर साइबर कैफ़े पर करा रहे हैं तो आपको बिल्कुल भी स्पेलिंग मिस्टेक्स का ध्यान रखना है और साइबर कैफ़े वाले के डेस्कटॉप में आपको ज़रूर देखते रहना है कि वो क्या-क्या टाइप कर रहा है और आपको अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट से लगातार मिलाते रहना है। ठीक है फ्रेंड्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें थी, कॉमन बातें थी जिन्हें मुझे वीडियो के अंतर्गत बताना पड़ रहा है। तो आई थिंक वीडियो देखकर आप कुछ अवेयर हो जाएंगे। अब मैं तीसरी इंपॉर्टेंट बात करूँ काउंसलिंग से संबंधित, तो आपको जो कॉलेज लॉक करना है वो ऑर्डर वाइज लॉक करना है। ऑर्डर वाइज आपको कॉलेज लॉक करना है, मतलब एक पहले टॉप सरकारी कॉलेज, फिर उसके नीचे का टॉप सरकारी कॉलेज, फिर लो सरकारी कॉलेज, फिर उसके नीचे का लो सरकारी कॉलेज। इस तरीके से आपको ऑर्डर लॉक करना है, क्योंकि 2021-22 के सेशन में भी और 2022-23 के सेशन में भी दोस्तों अब क्या होता है कि फ़र्स्ट राउंड में जो आपने ऑर्डर कर दिया वो आपका राउंड थर्ड तक वही ऑर्डर रहेगा और आपने एक बार मिस्टेक कर दी तो सारे टॉप गवर्नमेंट कॉलेज की सीट थर्ड राउंड तक निकल जाएगी और आपके हाथों से बहुत बड़ा मौका भी निकल जाएगा। ये बात आपको ध्यान में रख लेना है। ठीक है फ्रेंड्स, अब मैं अगले कॉमन मिस्टेक के बारे में बात करूंगा कि जिन स्टूडेंट्स के बहुत कम नंबर आए हैं, तीस नंबर आए हैं, चालीस नंबर आए हैं, पचास नंबर आए हैं, एक लाख रैंक आई है, उन स्टूडेंट्स के बारे में बात कर लूँ। कॉमन मिस्टेक वो क्या कर रहे हैं, उन स्टूडेंट्स को क्या पता नहीं होता कि वो दस पंद्रह कॉलेज लॉक करके साइड हो जाते हैं, जो कि बहुत गलत बात है। लोग, आप लोगों को कम से कम पचास के अप्रॉक्स कॉलेज लॉक करना चाहिए। पचास कॉलेज के लगभग आप अगर लॉक करते हैं दोस्तों तो बिल्कुल भी आप लोगों को सरकारी कॉलेज मिलने में बिल्कुल कोई कोई अड़चन होगी ही नहीं। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप लोगों को ये बात ध्यान में रखनी है कि पचास सरकारी कॉलेज कम से कम लॉक करना है। और जिन स्टूडेंट्स की पचहत्तर से सौ नंबर हैं और जिन स्टूडेंट्स के तीस से सौ नंबर हैं, उन स्टूडेंट्स के लिए मैंने वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट में देख लीजिए और उसके साथ साथ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूँ, वहाँ पे भी देख लीजिए, आप लोगों को वो लिस्ट मिल जाएगी। फिर अगले कॉमन मिस्टेक के बारे में बात करूँ दोस्तों, तो जिन स्टूडेंट्स को काउंसलिंग करानी है, टॉप सरकारी कॉलेज मिलना है, वो क्या है कि कॉलेज की लिस्ट को पहले नहीं तैयार कर पाते। वो लास्ट के मोमेंट में साइबर कैफ़े वाले से बोल करके कि ये कॉलेज बहुत दिखाओ, ये कौन सा कॉलेज है, उसमें क्या है कि वो एक अच्छा कॉलेज चूज नहीं कर पाते। तो जिन स्टूडेंट्स को एक टॉप सरकारी कॉलेज में एंट्री लेना है, वो स्टूडेंट्स क्या करेंगे कि पहले से एक लिस्ट तैयार कर लेंगे अपने कॉलेज की और मतलब ऑर्डर वाइज लिस्ट तैयार कर लेंगे, जिससे उन्हें बिल्कुल भी टेंशन लेने वाली बात ना हो। तो ये काम बहुत ही इम्पोर्टेंट थे करने, इन्हें आपको ज़रूर कर लेना चाहिए। तो दोस्तों, आप लोगों के सपोर्ट के लिए मैं परेशान हूँ, आप लोग ऐसे ही लगातार सपोर्ट करते रहिएगा और जो भी प्रॉब्लम्स होगी मैं उन्हें सॉल्व करता रहूँगा। तो मिलते हैं एक ऐसी नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए tata, bye bye, love you all.